हिमाचल को नया मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के रूप में मिल गया है। वहीं हमारे राजनीतिक संपादक चंद्रशेखर त्रिशूल ने हिमाचल में जाकर ग्राउंड जीरो से तमाम विषयों पर जानकारी साझा किए हैं और मौजूदा राजनीति को लेकर तमाम विधायकों से जानकारी ली है। वहीं उन्होंने सीएम की मां से भी खास बातचीत की है। क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनाते हैं।
हिमाचल में सरकार बन चुकी है और सरकार का फैसला तय हो चुका है। हमारे साथ मौजूद है एआईसीसी के सेक्रेटरी धीरज गुर्जर। धीरज जी, इतना जो सब कुछ हुआ लेकिन अब धीरे धीरे शोर थम गया है और
कुछ भी शोर नहीं था। हर समर्थक ये प्रयास करता है कि मेरे नेता का अवसर मिले। सभी विधायकों ने कल सर्वसम्मति से आला कमान के ऊपर फैसला छोड़ा था और आज फैसला आ गया है। सबने उसको सर स्वीकार किया है और अभी आप देखेंगे जो तस्वीर आएगी उस तस्वीर में सब लोग एक दूसरे के साथ खड़े होकर प्रदेश को नई राह पर ले जाने की ओर अग्रसर हो रहे हैं।
और जो गारंटी दी वो पूरी होंगी।
समस्त गारंटियां पूरी होगी कांग्रेस की।
कहीं ना कहीं बिना प्रतिभा के कांग्रेस संगठन ने एक प्रतिभाशाली सरकार का गठन हिमाचल में कर लिया है। अब देखना ये होगा कि प्रतिभा कितनी और दिखती है और लोगों की जो अपेक्षाएं हैं वो कितनी पूरी होती है। नमस्कार, इस समय हम मौजूद है रिज मैदान में, जहां हमारे साथ हैं कांग्रेस के वो कद्दावर जो छह बार लगातार पारी खेलकर इस बार शिमला तक पहुंचे हैं। हर्षवर्धन चौहान, बड़ा नाम कांग्रेस का। लोगों ने अपेक्षाएं रखी और रिवाज बदलने की बात चल रही थी, राज बदल गया। मुख्यमंत्री शपथ ले चुके हैं, जो जनता की अपेक्षाएं, बहुत बड़ा अनुभव है, कैसे देखते हैं हर्षवर्धन चौहान इन बातों को?
नहीं, निश्चित रूप से हम हिमाचल की जनता का धन्यवाद करना चाहेंगे जिन्होंने कांग्रेस नेतृत्व और कांग्रेस पार्टी में विश्वास व्यक्त किया है और जो जो हमने 10 गारंटी कहा है कि हम वो वायदा पूरा करें, हम निश्चित रूप में उसको पूरा करेंगे। और बहुत बड़ी चुनौती है क्योंकि प्रदेश जो है फाइनेंशियल क्राइसिस में है और बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस जो है जाते जाते सरकार ने खोला है और बहुत सारे इश्यूज़ हैं। हम निश्चित रूप में जो है जो विश्वास और आशा और उम्मीद हिमाचल प्रदेश की जनता ने कांग्रेस नेतृत्व में की है, हम उसको निश्चित रूप में जो है वो पूरा करेंगे।
आने वाले दिनों में कैबिनेट बैठक या क्या कुछ होने वाला है, विस्तार कब तक संभव है?
नहीं, ये तो जो मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सुक्खू जी, उनके कार्य क्षेत्र में है और निश्चित रूप में आने वाले समय में with the consultation of the Congress high command आने वाले समय में जो कैबिनेट का एक्सपेंशन होगा।
मंच से भी कहा गया कि जो अपेक्षाएं जनता की हैं वो पूरी होंगी और कहीं ना कहीं कांग्रेस जो कह रही है, जो कहा है उसको पूरा करेगी।
नहीं, निश्चित रूप में हमने जो वायदे किए हैं, सबसे पहले हमने ओपीएस का कहा है और कांग्रेस की पहली मंत्रिमंडल की जब बैठक होगी उसमें हिमाचल प्रदेश में जो सरकारी कर्मचारियों के लिए है ओपीएस को लागू किया जाएगा। इस तरह से बहुत सारे इश्यूज़ हैं, वो अभी तो आज ओथ हुई है और आने वाले समय में एक एक इश्यूज़ को जो है वो हम रिजॉल्व करेंगे।
बदले हुए राज में जनता के हक की बात कांग्रेस कर रही है। अब देखना होगा कि सरकार धीरे धीरे करके कैसे परवान चढ़ेगी।
ਅੱਗੇ ਵੀ ਨਿਭਾਈਆਂ, ਹੁਣ ਵੀ ਨਿਭਾਣੀਆਂ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਿਭਾਣੀਆਂ।
और क्या कहना चाहेंगी जनता को कि वो ज़िम्मेदारी उनने ली है और हिमाचल की पूरी जनता का भार उठाने की ज़िम्मेदारी ली है?
ਲਈ है। हिमाचल की जिम्मेवारी उसके और मुख्यमंत्री बनी तो पंजाब की थोड़ी लैनी, हिमाचल की लैनी, पंजाब वाले सलाह देंगा।
आपको खुशी हो रही होगी आपका बेटा मुख्यमंत्री बन गया है, पूरे हिमाचल का बेटा बन गया है।
खुशी तो होंदी है, खुशी तो है ही पब्लिक को जो है मेरे को नहीं होनी।
ये ये सुखविंदर सिंह सुक्खू की माँ है और अभी मंच पे सभी नेताओं से मिली थी, उन्होंने मिलवाया था उनके बेटे ने सभी नेताओं से, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी से, और कहीं ना कहीं गर्मजोशी का माहौल है हिमाचल में। अब ऐसे में देखना होगा कि सरकार धीरे धीरे करके कैसे परवान चढ़ेगी और जो जनता की अपेक्षाएँ वो कैसे पूरी होंगी। मौजूद है रिज मैदान में, जहां हमारे साथ मौजूद है हिमाचल का सबसे युवा चेहरा, जिसने एक नारा दिया था ग्रेट गगरेट का, और ग्रेट गगरेट का नारा शिमला तक पहुंचा है। चैतन्य शर्मा हमारे साथ मौजूद है। चैतन्य जी, कैसे देखते हैं आपको जनता ने इतना प्यार दिया और दिग्गजों से लड़ाई लड़के यहाँ तक पहुंच गए था, ग्रेट गगरेट का नारा देके?
जी जी। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं गगरेट की मेरी देवतुल्य जनता का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। उन्होंने मेरे ऊपर एक तो मेरे को इतने मार्जिन से जिताया है, बट मेरे को बहुत बड़ी जिम्मेदारी उन्होंने सौंपी है। साथ साथ में मैं अपने सारे मीडिया साथियों का भी बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करना चाहता हूँ कि आप लोगों का भी बहुत बड़ा रोल रहा है ये पूरे के पूरे इलेक्शन पीरियड में। जो सच्चाई है उसको निष्पक्षता के साथ दर्शाया गया है, एंड I think वो भी एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूटिंग फैक्टर है कांग्रेस पार्टी की इतनी बड़ी जीत पे। देखिए, प्राथमिकताएं जो इस, मैं तो ढाई साल से अपने क्षेत्र में काम कर ही रहा था, क्योंकि मैं तो वहाँ का निर्वाचित जिला पार्षद भी था। चाहे एजुकेशन का सेक्टर हो, चाहे हेल्थ केयर का सेक्टर हो, चाहे एम्प्लॉयमेंट का सेक्टर हो, हमने इन चीज़ों के ऊपर फोकस करके काम करना ही है। दस पॉइंट्स का जो हमने प्रॉमिस दिया था कांग्रेस पार्टी ने इलेक्शन से पहले हिमाचल प्रदेश की जनता को, उस पर ऊपर हमने खरा उतरना है। चाहे वो बिजली का हमारा पॉइंट रहा हो, चाहे हमने स्कूल देने हर एक विधानसभा में, और साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंटली ओपीएस का जो मुद्दा है, जो सरकारी कर्मचारियों की हमारे साथ आकांक्षाएं जुड़ी हुई हैं, हमने उसके ऊपर खरा उतरना है। और आप पहली कैबिनेट में ही देखेंगे कि बहुत सारे डिसीजन हैं जो ठोस तरीके से लिए जाएंगे। हिमाचल प्रदेश की जनता का आभार व्यक्त करना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने इतनी स्ट्रॉन्ग, स्टेबल, वाइब्रेंट गवर्नमेंट दी है। और मेरे को लगता है कि जो हमारे चालीस विधायक भी चुन के आए हैं, अब तो दो तीन दिन में बहुत लोगों से मेल मिलाप भी हुआ है। मुझ जैसे भी अभी यंग लोग हैं, फर्स्ट टाइमर्स हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनसे बहुत सारी चीज़ें सीखनी है, बहुत सारे लोग हैं जो third time, fourth time, fifth time अभी फिर से इलेक्ट होके आए हैं। तो बहुत अच्छा मिश्रण है, बहुत अच्छी गवर्नमेंट हमारी फॉर्म हो गई है।
लोक लो, लोकतंत्र का यूथ आइकन बन चुके हैं चैतन्य शर्मा, और कांग्रेस का भी बड़ी जिम्मेदारी अब आ गई है कि क्या करना है, कैसे उन जो ड्रीम प्लान्स हैं उनको पूरा करना है, गगरेट की अपेक्षाओं को पूरा करना
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए, मैंने तो अपनी विक्ट्री स्पीच में भी उस दिन यही बोला था, काफ़ी इमोशनल दिन भी था मेरे लिए, कि बहुत बड़ा, बहुत, बहुत बड़ी जीत है, बहुत बड़ा मार्जिन है, बस जिम्मेदारी भी साथ साथ में बहुत ज़्यादा बड़ी हो चुकी है। मैं हमारी हाईकमांड का भी बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि एक तरफ तो उन्होंने सुखविंदर सिंह सुक्खू जैसे इतने हमारे दिग्गज नेता, ऑर्गेनाइजेशनली जो इतना स्ट्रांग है, एन एस को उन्होंने लीड करा हुआ है, आईवाईसी को लीड करा हुआ है, उन्होंने हमारे जो प्रदेश की कमान उनके हाथ में सौंपी है। साथ साथ में मैं खुद ही ऊना जिले से आता हूँ, मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ हाईकमान का कि उन्होंने माननीय मुकेश अग्निहोत्री जी को उप मुख्यमंत्री चुन के हमारा जो है लीडर बनाया है। उनके दिखाए हुए रास्ते पे हम सभी आगे बढ़ने वाले हैं। हरोली विधानसभा जो है अपने आप में हमारे लिए एक आइडल है, तो we are all going to work together सभी लोगों के सपोर्ट के साथ, एंड जो बोला गया है उसको पूरा करेंगे और, और भी ग्रेट को तो ग्रेट बनाएंगे, हिमाचल को आगे लेके जाएंगे।
इस जीत के साथ कहीं ना कहीं यूथ आइकन बन चुके हैं चेतन शर्मा। अब ऐसे में देखना होगा कि कैसे युवाओं की उम्मीद पूरी होगी। हमारे साथ मौजूद है हरीश जनारथा, किले को भेद कर शिमला में कहीं ना कहीं वर्चस्व कायम किया है। किले को भेद दिया आपने हरीश जनारथा जी।
आ, जैसे आप <laughs> समझो वो ठीक है, पर लेकिन मैं तो यही कहना चाहूँगा कि मैं धन्यवाद करता हूँ शिमला की प्रबुद्ध जनता का, जिन्होंने सोच समझ के वोट डाला है, एजुकेटेड वोटर है और उन्होंने एक अच्छे मार्जिन से मुझे आगे जिता के भेजा है। वो इसलिए क्योंकि उनको शहर के काफ़ी उम्मीद है और हमें भी मालूम है कि अब हमारे को कार्य में जुटना पड़ेगा और इमीडिएटली जुटना पड़ेगा।
चुनाव के समय हम सवाल पूछते थे कि क्या अपेक्षाएं जिनको पूरा करना चाहेंगे, आज आप पहुंच चुके हैं वहां पर जहां अपेक्षाएं पूरा करने का समय आ गया है और जिम्मेदार हैं आप। अब कैसे सबसे पहले क्या काम करेंगे शिमला के?
जहाँ तक कि पहले सवाल है, अभी हमारे को पब्लिक के बीच जाना है, वार्ड वाइज हमने thank you करने जाना है और उसी टाइम हमने लोगों की समस्याएं सुननी है। तो उनकी जो प्रता मतलब चॉइस है, जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं और उन उन समस्याओं को हम एक एक करके उठाएंगे और उनको इमीडिएटली सॉल्व करने का पूरा प्रयास करेंगे, क्योंकि जो भी डेवलपमेंट होगी वो पब्लिक को साथ लेके ही होगी।
बड़े जो वादे किए हैं उनको लगातार कांग्रेस कर रही है, हर एक वादे को पूरा किया जाएगा और खुद युवाओं के रूप में बड़े ऐसे चेतन शर्मा जैसे युवा को जिता के कहीं ना कहीं लोगों ने भी साबित कर दिया है कि लोग कांग्रेस के साथ हैं, तो ये बड़ी जिम्मेदारी आपके ऊपर है इस समय।
नहीं, ये सभी के ऊपर जिम्मेदारी है, जो भी अब चुन के आए हैं और जो भी वादे किए हैं उनको निभाना ही पड़ेगा और जो कि एक लिमिटेशन के अंदर हमने वादे किए हैं और हमें मालूम है शहर की क्या प्रॉब्लम है। मेरे को यहाँ पे 25-30 साल हो गए काम करते हुए, तो एक एक गली से और एक एक मतलब नुक्कन कॉर्नर से हम यहाँ पे वाकिफ़ है अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के और हमारे जहन में बात है कि हमने क्या क्या करना है और हम इमीडिएटली उस काम को स्टार्ट करने का प्रयास कर लेंगे।
हरीश जनारथा ने पंद्रह साल पुराने किले को तोड़ा है। अब ऐसे में देखना होगा कि जनता की अपेक्षाएं कैसे पूरी होंगी। शिमला के बाजार में इस समय हम मौजूद हैं और हमारे साथ हैं हिमाचल की राजनीति का वो हंसमुख और ऊर्जावान चेहरा जिससे कहीं ना कहीं कांग्रेस ऊर्जा लेती है और एक जो कार्यकर्ता है उनमें नई ऊर्जा आती है। जीएस बाली के पुत्र आर एस बाली हमारे साथ हैं, नगरोटा बगवा से विधायक चुन के आए हैं।
क्या लगता है कि पहले हम सवाल पूछ रहे थे जब चुनाव लड़ रहे थे आप कि जो अपेक्षाएं वो कैसे पूरी होंगी, लेकिन अब अपेक्षाएं पूरी करने के लिए आप समर्थ हैं, अब कैसे पूरी होंगी अपेक्षाएं? बड़े वादे हैं, युवाओं का भरोसा कहीं कांग्रेस ने जीता है, वोट पड़ा है, विधायक युवा जीत के आए हैं, उस भरोसे को कैसे पूरा करेंगे?
देखिए, विकास और रोजगार ये सबसे बड़ी प्राथमिकताएं हैं। विकास को आगे बढ़ाना है, युवाओं को रोजगार दिलवाना है। बेरोजगारी बहुत बढ़ चुकी है और उसी मुद्दे को लेके हम लोगों के बीच में गए। ओपीएस का बहुत बड़ा वायदा कांग्रेस पार्टी ने किया। पहली कैबिनेट में पहला निर्णय ओपीएस की बहाली और लोगों को पुरानी पेंशन स्कीम के तहत बेनिफिट देने की बात की गई। अब उन सब जो मैनिफेस्टो है, मैनिफेस्टो जो होता है वो आपका एक समर्पित पत्र होता है लोगों को, जिसके तहत लोग आपको वोट डालते हैं। उसको लेके जाना है, उसको एजेंडा बनाना है, उस पर काम करना
संक्रमण काल से गुजर रही थी कांग्रेस, उस समय में एक ऊर्जा आती है कि हिमाचल में कांग्रेस आई और कहीं ना कहीं पूरे देश में एक संदेश कांग्रेस का गया कि कांग्रेस संक्रमण से उबर चुकी है, भारत जोड़ो यात्रा में लगातार भीड़ उमड़ रही है, कैसे देखते हैं?
है। देखिए, भारत जोड़ो यात्रा जो है वो एक संकल्प है, वो एक संघर्ष है और लाखों लोग पूरे देश में भारत जोड़ो यात्रा में जुड़ रहे हैं, दिखा नहीं रहे। बहुत से जगह अगर कोई आप देखें तो वो ज़्यादा दिखता नहीं है, दिखता है सोशल मीडिया पे दिखता है, बाकी जगह दिखता है, पर टीवी पे थोड़ा कम दिखता है। अगर इतने लाखों लोग कहीं और चल रहे होते तो पूरा दिन उनको दिखा रहे होते। पर भारत जोड़ो यात्रा जो है एक संकल्प को लेके श्री राहुल गांधी जी आगे बढ़े हैं, कांग्रेस का वर्कर आगे बढ़ा है, कांग्रेस का नेतृत्व आगे बढ़ा है और हर विधानसभा, हर बूथ का वर्कर और हर देश के हर हर प्रांत से, हर इलाके से, हर क्षेत्र से, हर स्टेट से लोग बाहर निकले हैं। इस यात्रा का सबसे बड़ा जो बेनिफिट हमारे देश को मिलेगा वो एक मजबूत विपक्ष का होना मिलेगा। जब तक एक मजबूत विपक्ष नहीं होगा तब तक देश का संविधान और देश की डेमोक्रेसी प्रोटेक्ट नहीं की जा सकती।
हिमाचल में कांग्रेस सरकार बनने के बाद कहीं ना कहीं संक्रमण दूर हो गया है। वैसे में देखना होगा कि कांग्रेस जो अपेक्षा है उनको कैसे पूरा करती है। कैमरा पर्सन करण के साथ मैं चंद्रशेखर, शिमला।